नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के channel पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं Pronoun की एट वीडियो, जिसके अंदर हम Interrogative, Reciprocal और Indefinite इन तीनों टाइप्स के Pronoun को कवर करेंगे। और इससे पहले वाली जो सात वीडियोस हैं जिसके अंदर हमने Pronoun के काफी सारे कॉन्सेप्ट खत्म कर लिए हैं, जाकर वो देख लीजिए, एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है। देखिए, अब Pronoun की अप्रोक्सीमेट अगर मैं बात करूं तो दो वीडियोस और आएंगी जहां पर आपका पूर्ण रूप से Pronoun खत्म हो जाएगा। और यहां पर जो भी आप एग्जाम देंगे जिसमें Pronoun से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है, मैं क्या कह रहा हूं, कोई भी क्वेश्चन आता है वो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे इन सारी वीडियोस को देखने के बाद। ओके, बहुत डिटेल से, यहां पर नाम लिखने के लिए डिटेल नहीं है, एक्चुअल में डिटेल से Pronoun को करवाया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, वीडियो के जो पीडीएफ है वो आपको बता देता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। तो अब शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन किसका? Pronoun का। जैसे हमने हर वीडियोस के अंदर देखा है कि हम Pronoun के इंट्रोडक्शन से ही शुरुआत करते हैं। तो इंट्रोडक्शन में हम जाने a word used in place of a noun, noun की जगह पे आने वाले शब्द को हम Pronoun कहते हैं। ओके, शब्द को हम Pronoun कहते हैं। अब बात आती है कि सर ये कितने टाइप्स का होता है। अब ये जो है Pronoun वो दस टाइप का मैंने यहां पे लिखे हुए हैं। Personal, possessive, reflexive, emphatic, distributive, demonstrative, relative, reciprocal, interrogative और Indefinite. अगर कुछ बच जाता है तो हम उसको मिसलेनियस के अंदर इंक्लूड कर लेंगे और वहां पर उसको समझ लेंगे। ओके, क्योंकि अब आगे आने वाली जो वीडियोस है वो मिसलेनियस के ऊपर होने वाली हैं, दो वीडियोस, क्योंकि उसके अंदर जो भी छुटमुट छुटमुट हमारा Pronoun का रह गया है वो इनके अंदर हम कवर करेंगे। अब हमने कितनी चीजें कर ली हैं उसके बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो हमने पर्सनल Pronoun खत्म कर लिया है, पोसेसिव खत्म कर लिया है, रिफ्लेक्सिव खत्म कर लिया है, emphatic, distributive, demonstrative, reflect, relative, ये सब चीजें हो गई हैं। और आज हम जो है वो Reciprocal, Interrogative और Indefinite इन तीनों टाइप्स के Pronoun को जो है वो यहाँ पर हम खत्म कर लेंगे। ओके, विद एग्जाम्पल, बहुत बढ़िया चीज, बहुत बढ़िया तरीके से हम इन चीजों को समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम Reciprocal Pronoun की। अच्छा, Reciprocal Pronoun क्या होता है? जहां पर आपके सामने each other, each other, अच्छा यह आपको कलर दिखेगा नहीं, रेड कलर लेते हैं। हाँ, जहां पर आपको ईच अदर और वन अनदर, इनको क्या कहते हैं हम, Reciprocal Pronoun कहते हैं। और ये क्या काम करते हैं, ये आपस में पारस्परिक संबंध को व्यक्त करते हैं। काफी ज्यादा शुद्ध हिंदी होगी सर, इसको थोड़ा सा क्लियर करिए। अभी करते हैं। ये आपके सामने दो एग्जाम्पल है, इन दोनों एग्जाम्पल को हम समझते हैं और यहां पर आपको ये Reciprocal समझ में आ जाएगा, बहुत ईजी है। फर्स्ट एग्जाम्पल है Geeta and Babita were fighting with one another in the market. हमारी हमेशा ट्रिक क्या रहती है किसी भी क्वेश्चन को करने की, हम करते हैं कि पहले उनको ब्रेक करते हैं। यानी ये जो आपके सामने फर्स्ट सेंटेंस दिया है इसको ब्रेक कर लो या फिर कहीं इसका एक्सरे करते हैं। एक्सरे कैसे करते हैं अभी वो आप लोगों को भी समझा देता हूं। एक्सरे कैसे करते हैं, यानी यहां पर आप लोगों को हर एक वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच लिखना है। जैसे गीता एंड बबीता, ये और ये एंड जो है यहाँ पर कंजंक्शन है, ये सब्जेक्ट नंबर वन है, ये भी सब्जेक्ट नंबर वन ही है। दो सब्जेक्ट को जोड़ने के लिए एक तरीके से कंजंक्शन यहाँ पर लगाई गई है। और यहाँ पर वर हेल्पिंग वर्ब है, फाइटिंग मेन वर्ब है, विद प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। और आपको पता है ऑब्जेक्ट बनने का काम या तो नाउन करता है या फिर Pronoun करता है। इन दोनों को ही पावर है पूरी English Grammar में सब्जेक्ट बनने की या फिर ऑब्जेक्ट बनने की। इनके अलावा कोई बनेगा नहीं English Grammar में सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट। प्रीपोजिशन आई, प्रीपोजिशन बोले कि मुझे तो अपना सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट चाहिए, तो यहां पर वन अनदर लिखा हुआ है, तो ये बन गया आपके सामने ऑब्जेक्ट, किसका, इस प्रीपोजिशन का। अब वन अनदर कैसे ऑब्जेक्ट बना, क्योंकि अभी हम कर रहे हैं ना Reciprocal, Reciprocal में ईच अदर और वन अनदर यही तो होते हैं Pronoun. ये लिखा हुआ ना, ये Reciprocal Pronoun है। अभी इस Reciprocal को भी हम करने वाले हैं। Pronoun का तो अपने काम कर दिया इसने, अब ये Reciprocal का भी अभी काम करेगा। यहां पर इन है प्रीपोजिशन और मार्केट है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, द आर्टिकल है। अब यहां पर बात करें Pronoun वाला तो काम करा लिया सर, ये Reciprocal वाला काम करवाओ ना, तो समझो ये जो वन अनदर होता है ना, ये होता है वन अनदर जो होता है ये दो से ज्यादा के लिए लगाया जाता है, यानी जहां पर एक्शन जो है वो दो के ऊपर, दो से ज्यादा होते हैं, वो एक दूसरे के ऊपर कर रहे हैं, तो वहां पर वन अनदर आता है। जब कोई दो पर्सन होते हैं, जब एक दूसरे के ऊपर एक्शन करते हैं, तो यहां पर वन अनदर, वन अनदर नहीं बल्कि ईच, ईच अदर आएगा, ईच अदर आएगा। ओके, फिर से सुनो, जब कोई पर्सन, जब दो पर्सन होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर काम कर रहे होते हैं, एक दूसरे के ऊपर एक्शन कर रहे हैं, जैसे Geeta and Babita are fight, were fighting with one another, तो यहां पर वो एक दूसरे से लड़ रही हैं, एक दूसरे के ऊपर एक्शन कर रही हैं। तो यहां पर देखो गीता और बबीता, ये एक पर्सन, ये दो पर्सन, दो ही पर्सन है, तो यहां पर वन अनदर नहीं, क्या आएगा, यहां आएगा ईच, ईच अदर, यहां आएगा ईच अदर। वन अनदर कहाँ आएगा, मैंने कहा ना वन अनदर जो है वो दो से ज्यादा के लिए आया। अब यहां पर अगर कहता गीता, पविता, सीता, ये सारी जो हैं तीन पर्सन मैंने कर दिए, तो यहां पर वन अनदर भी सही हो जाता। ओके, अगला सेंटेंस देखो, इस सेंटेंस को ब्रेक करते हैं। All the five brother of this family trust each other a lot. ये ऑल जो है यहां पर हो गया एडजेक्टिव, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है, ये इसको क्वालिफाई कर रहा है सभी के सभी। All the five, all the five brothers, ये भी क्या है, एडजेक्टिव है, न्यूमरल एडजेक्टिव है। ब्रदर सब्जेक्ट है, ऑफ प्रीपोजिशन है, ऑफ प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद उसके आते हैं सब ऑब्जेक्ट, तो फैमिली ऑब्जेक्ट बनेगा प्रीपोजिशन का। दिस इसके ऊपर, इसके ऊपर क्या कर रहा है, डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, इशारा कर रहा है, तो ये जो है डेमोन्स्ट्रेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। ट्रस्ट क्या है, ट्रस्ट यहां पर मेन वर्ब है, ट्रस्ट यहां पर मेन वर्ब है। अब यहां पर ये रह गया अलॉट, इसको और कर लेते हैं। अलॉट जो है वो एडवर्ब है, अलॉट जो है वो एडवर्ब है, ये Pronoun है, इसको कुछ ना कुछ तो काम करना पड़ेगा ना, तो Pronoun है, तो ये यहां पर ऑब्जेक्ट बनेगा। ट्रस्ट करते हैं एक दूसरे के ऊपर, ये बनेगा तो ऑब्जेक्ट, लेकिन बात आ रही है यहां पर फाइव है, ये कितने हैं, फाइव है, और जब बात आ जाए फाइव की, जब यहां पर बात आ जाए फाइव की, तो यहां पर ईच अदर नहीं, ईच अदर नहीं, अपितु वन अनदर लगेगा, वन अनदर लगेगा। इस चीज का ध्यान रखना है अपने को। फिर से देखो, ईच अदर जो है वो दो के लिए या दो मतलब कि, अ, दो के लिए ही लगाया जाता है, और वन अनदर जो है वो दो से ज्यादा के लिए लगाया जाता है। ओके, चलिए मॉडर्न इंग्लिश में अगर मैं बात करूं, मॉडर्न इंग्लिश में अगर हम बात करें तो वन अनदर और ईच अदर सेम हो गए हैं, लेकिन एग्जाम में आज की डेट में भी ओल्ड English Grammar की से ही चीजें पूछी जाती हैं, तो ध्यान रखना अपने को। अब आगे चलते हैं, ये हो गया हमारे सामने Reciprocal Pronoun. अब आते हैं Interrogative Pronoun. Interrogative Pronoun की डेफिनेशन ये रही, वे Pronoun जो प्रश्न पूछने के लिए प्रयुक्त होते हैं उन्हें Interrogative Pronoun कहते हैं। यहां अगर आप देखें इंटेरोगेशन करना, आपने देखा होगा पुलिस इंटेरोगेटिव कर, इंटेरोगेशन करती है, यानी पूछताछ करती है, ये वही तो हो गया। इसमें क्या क्या आ गया, जैसे हु हो गया, हुम हो गया, विच हो गया, व्हाट हो गया, हुज हो गया। ये जो वर्ड्स हैं वो क्वेश्चन पूछने के लिए आते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर आपके सामने ये वाला एग्जाम्पल देखते हैं, whose, whose are these spectacles, whose are these spectacles. ये जो हुज है ना, ये बड़ा बड़ा ही खास है। हुज एक ऐसा रिलेटिव Pronoun है जो किसी नाउन या Pronoun को तो रेफर करने के लिए आता ही आता है, साथ ही साथ उसके ऊपर अधिकार भी बनाता है। इनसे ध्यान से सुनो, और ये बात लिखनी भी है कि हुज, हुज एक, हुज एक, एक ऐसा, एक ऐसा रिलेटिव Pronoun है, एक ऐसा रिलेटिव Pronoun है जो किसी, जो किसी नाउन या Pronoun को, नाउन या Pronoun को रेफर, रेफर करने के लिए, नाउन या Pronoun को रेफर करने के लिए तो आता ही है, लेकिन साथ ही साथ रेफर करने के साथ क्या करता है, रेफर करने के साथ क्या करता है, उस पर, अरे कहाँ गया, उस पर अधिकार भी जताता है, उस पर अधिकार भी जताता है। ओके, तो ये हो गया हमारे सामने हुज का एक स्पेशल केस या स्पेशल यूज, ये ध्यान रखना है अपने को। अब यहां पर whose are these spectacles, are जो है यहां पर है मेन वर्ब है, और दीज इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, और स्पेक्टेकल्स जो है वो यहां पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहे हैं। आपको पता है ना, जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब बन जाए तो उसके बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं। ओके, अब सब्जेक्ट चाहिए तो हु जो है वो सब्जेक्ट है, पूछ रहा है भाई ये किसके स्पेक्टेकल्स है, किसी नाउन की या Pronoun की जगह पे तो आया हुआ है, साथ ही साथ वो उसके ऊपर अधिकार भी जता रहा है। ओके, अब यहां पर आते हैं इस वाले सेंटेंस के ऊपर। अब यहां लिखा हुआ है dash of the boys has broken the window of our house. भाई किसने तोड़ी है हमारी विंडो, किस लड़के ने तोड़ी है हमारी विंडो? काफी सारे लड़के खेल रहे थे, तो किस लड़के ने तोड़ी हमारी विंडो? फर्स्ट ऑफ ऑल इसको ब्रेक करते हैं, ये प्रीपोजिशन होगी और प्रीपोजिशन के बाद उसके ऑब्जेक्ट आते हैं, तो बॉयज प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया, द आर्टिकल है, हैज हेल्पिंग वर्ब है, ब्रोकन मेन वर्ब है, ब्रोकन व्हाट विंडोज है, तो विंडो ऑब्जेक्ट बन जाएगी, द आर्टिकल है, ओ प्रीपोजिशन है, हाउस इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, और आवर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला, इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव बन जाएगा। ओके, अब बात करते हैं यहाँ क्या आएगा सर, तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं हु, हुम, विच, व्हाट, हुज। तो क्या आएगा, यहाँ पर आएगा विच, यहाँ पर आएगा विच। विच क्यों आया? क्योंकि विच का एक स्पेशल केस है, चुनना हो, हमें चूज करना हो तो वहां पर विच लगाया जाता है। <clears throat> ओके, इससे पहले वाले हम वीडियोस के अंदर हमने विच को बहुत अच्छे से किया है, इवन हमने व्हाट को बहुत अच्छे से किया है, हु हुम भी हम देख चुके हैं, और आज हमने हुज को भी देख लिया यहाँ पर। क्लियर? तो Interrogative Pronoun यहाँ पर खत्म होते हैं, बहुत ईजी हैं ये। अब आगे चलते हैं Indefinite Pronoun. अब Indefinite Pronoun की अगर हम बात करें तो इनमें सेंटेंस के थ्रू इन चीजों को हम समझेंगे। तो पहला सेंटेंस है everyone in the class were called by the principal. जो भी क्लास में था उसको बुला लिया गया प्रिंसिपल के द्वारा। ओके, तो ये हो जाते हैं हमारे सामने पहला सेंटेंस। अब इस सेंटेंस को ब्रेक करते हैं और देखते हैं कि Indefinite Pronoun जो है वो यहाँ पर कैसे यूज किया जाता है। यहां पर देखेंगे तो एवरीवन, एवरीवन इन, इन हो गया हमारे सामने प्रीपोजिशन, एवरीवन जो है वो सब्जेक्ट है, ये हो गया ईच हो गया, एवरी हो गया, नो वन हो गया, एनीबडी हो गया, ये सारे जो होते हैं वो Indefinite Pronoun होते हैं। समबडी हो गया, वो मैं आपको अगली स्लाइड में लिखे लिखाए दे भी दूंगा, टेंशन नहीं लेना, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ऐसा नहीं है कि सर बोल देंगे, बोलूंगा नहीं, इवन आपको अगली स्लाइड में सारी चीजें मिलेंगी भी, यानी इसी वीडियो के अंदर जब हम आगे चलेंगे ये सारी चीजें आपको मिल रही होंगी। तो एवरीवन ये सब्जेक्ट है, इन प्रीपोजिशन है, क्लास जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, दैट इसके ऊपर अधिकार, अधिकार नहीं इशारा करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। उम्मीद करता हूँ ये सारी चीजें आपको आती होंगी, क्योंकि हम एट्थ वीडियो के अंदर हैं, वो भी Pronoun की, और English Grammar की तो हमने बहुत सारी वीडियोस कर चुके हैं, बेसिक्स हमने किया है, बहुत कुछ हमने किया है। तो ये सारी चीजें आपको कि कैसे बनना है ये मैंने आप लोगों को बारीकी से समझाया भी हुआ है। जब तक आप पिछली वाली वीडियोज नहीं देखेंगे तो ये वीडियो आपके समझ में आने वाली नहीं है। ओके, अब आगे चलते हैं। ये वर्ब जो है वो हेल्पिंग वर्ब है, और ये कॉल्ड जो है वो मेन वर्ब है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये पैसिव में लिखा स्ट्रक्चर है। आपको याद है मैंने एक्टिव पैसिव का एक छोटा सा बेसिक आपको करवाया था, कैसे पहचानेंगे कि बी की फॉर्म के साथ अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म मिल जाती है तो वो क्या कहलाता है, वो पैसिव स्ट्रक्चर कहलाता है। जरा देखो, ये कॉल्ड जो है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म है और वर जो है यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, बी की फॉर्म में ही आती है वो, तो ये पैसिव में गया। बाय प्रीपोजिशन है और प्रिंसिपल इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब इसकी हिंदी क्या है, हर एक को बुला लिया गया प्रिंसिपल के द्वारा।
यहां पर अब बात करें ये एवरीवन, ये Indefinite Pronoun है। एक तरीके से एवरीवन जो है वो डिस्ट्रीब्यूट तरीके का है, यानी एक एक करके बात करता है, करता सबकी है, करता सबकी है, लेकिन करता एक एक की बात है। यानी जो भी बच्चा, प्रत्येक बच्चा जो था क्लास में उसको बुलाया गया प्रिंसिपल के द्वारा, प्रत्येक बच्चे को बुलाया गया, तो आए गए तो भले ही सारे हैं, लेकिन एक एक करके बात कर रहा है। यहाँ पर अगर एक एक करके बात कर रहा है तो इसका नेचर कैसा हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा। तो सिंगुलर अगर इसका नेचर हो जाएगा तो इसके वर्ब, इसके बाद जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, ऑब्वियसली सिंगुलर वर्ब ही आएगी, क्योंकि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही वर्ब आती है। तो यहाँ पर वर लिखा हुआ है, यहाँ पर जो है वो वर लगा हुआ है, तो इस वर को बदलेंगे और यहाँ पर आ जाएगा वॉज। क्यों आया? क्योंकि इसके अकॉर्डिंग जो है वो हमें वर्ब लगानी पड़ेगी। इसके अकॉर्डिंग वर्ब क्यों लगानी पड़ेगी? क्योंकि ये सब्जेक्ट है। इसमें ऐसा क्या है, एक्चुअल में ये जो है वो एक एक करके बात करते हैं, एक एक करके बात करते हैं, लेकिन करता सबकी बात है, करता सबकी बात है। तो इसको प्लूरल मत समझ लेना, इसको प्लूरल मत समझना है अकेला। अब सही कि सर ऑल नहीं कर सकते थे क्या? देखिए ऑल भी कर सकते हो कि all the students, all the student in that class were called by, वो भी कर सकते हो। लेकिन एक्चुअल में क्या है, ये एम्फेसाइज करने के लिए बात आती है, अरे भैया हर एक बच्चे को जाना है, एम्फेसाइज करने के लिए चीजें लगाई जाती हैं। अगले सेंटेंस में आते हैं। अगला सेंटेंस है everything that belong to us were lost in tsunami. जो भी हमारे पास था वो सारा लॉस्ट हो गया सुनामी के अंदर। तो इसको करते हैं एवरीथिंग, एवरीथिंग यहां पर क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। एवरीथिंग यहां पर क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। दैट क्या है, रिलेटिव Pronoun है। दैट क्या है, रिलेटिव Pronoun है। बिलोंग क्या है, बिलोंग जो है वो मेन वर्ब है। बिलोंग क्या है, वो मेन वर्ब है, वो इस रिलेटिव Pronoun की मेन वर्ब है। टू, टू जो है यहाँ पर प्रीपोजिशन है, टू यहाँ पर प्रीपोजिशन है, अस इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, वर हेल्पिंग वर्ब है, वर हेल्पिंग वर्ब है, लॉस्ट जो है वो मेन वर्ब है, इन प्रीपोजिशन है, सुनामी इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। सुनामी की स्पेलिंग देख लेनी है आप लोगों ने, ओके। अब यहां पर फिर से बात करते हैं, ये बात आ गई यहां पर एवरीथिंग की, वही सेम बात, करता सबकी बात है लेकिन एक एक करके बात करते हैं, करता सबकी बात है लेकिन एक एक करके बात करते हैं। तो एवरीथिंग, हर एक चीज जो हमारी थी वो खत-, खत्म हो गई या लॉस्ट हो गई किसके अंदर, सुनामी के अंदर। तो ये एवरीथिंग जो है वो सिंगुलर टाइप का है, सिंगुलर टाइप का, तो वर्ब भी कैसी आनी चाहिए, सिंगुलर आनी चाहिए। तो वर जो है यहां पर नहीं आएगा, यहां पर वॉज आएगा, यहां पर क्या आएगा, वॉज आएगा। ओके, तो चलिए अब आगे चलते हैं अगले सेंटेंस में। अगला सेंटेंस है one should work hard to fulfil his dream. बहुत बढ़िया सेंटेंस है।
बहुत ही उम्दा सेंटेंस इसको कहूंगा। One should work hard, one should work hard to fulfil his dream. भैया हर किसी को मेहनत करनी चाहिए अपने सपनों को पूरा करने के लिए, हर कोई करता भी है और जो नहीं कर रहा उसे करनी चाहिए। ओके, एडवाइस दी जा रही है। अब यहां पर बात करें वन शुड, शुड जो है वो यहां पर हेल्पिंग वर्ब है, ये वर्क जो है वो मेन वर्ब है, और हार्ड जो है वो इस वर्क को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब है। अब टू फुलफिल, अब ये टू फुलफिल क्या है? ये है इन्फिनिटी, ये है इन्फिनिटी। आपको याद हो तो मैंने आप लोगों को कराया था, इन्फिनिटी जो है, इन्फिनिटी जो है वो एक तरीके से दो काम करता है, आपको याद हो तो, एक तो नाउन बनने का और एक जो मैंने आप लोगों को बताया था एक ये एडवर्ब भी बनता है। मैंने आपको ये नाउन बनने वाला केस तो करवा दिया था, लेकिन ये एडवर्ब बनने वाला केस नहीं करवाया था। तो ये आज हम इस एडवर्ब बनने वाले केस को समझेंगे। कैसे समझेंगे जरा देखो। ये टू फुलफिल, भैया क्यों मेहनत करनी चाहिए, क्यों वर्क करना चाहिए? टू फुलफिल, ये वर्ब से क्यों का रिप्लाई है, वर्ब से क्यों का रिप्लाई है। अगर ये वर्ब से क्यों का रिप्लाई है तो ये कहलाता है हमारे सामने एडवर्ब, ये कहलाएगा हमारे सामने एडवर्ब। ओके, अगर वर्ब से क्यों का रिप्लाई हमें मिल जाए तो हमें क्या कहेंगे उसको? एडवर्ब कहेंगे इन्फिनिटी को। देखिए टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है वो इन्फिनिटी बनती है, कहीं कि वर्ब की बेस फॉर्म इन्फिनिटी होते हैं। जब ये वर्ब से वाई का रिप्लाई हो तब इसे एडवर्ब कहेंगे। ध्यान से, जब ये वर्ब से वाई का रिप्लाई हो, किसका? वाई का रिप्लाई हो, तब इसे क्या कहेंगे? एडवर्ब कहेंगे। ओके, ये एडवर्ब कहलाएगी। ये चीजें आपको लिख लेनी है। तो टू फुलफिल, भाई हर एक को मेहनत करनी चाहिए। क्यों मेहनत करनी चाहिए? To fulfil his dream, dream को कंप्लीट करने के लिए। फुलफिल, क्या फुलफिल करना है? ड्रीम। तो ये ड्रीम जो है वो इस, इस इन्फिनिटी का ऑब्जेक्ट है। ये बातें मैंने आप लोगों को बताई थी, क्योंकि जो इन्फिनिटी है वो क्या होती है? वो अर्ध वर्ब होती है, आधी वर्ब होती है। तो आधी वर्ब होने के कारण इसके पास थोड़ा बहुत तो पावर है ना अपने लिए ऑब्जेक्ट रखने की, तो इसने अपने लिए ऑब्जेक्ट रख लिया। और ही जो है वो इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। अब वन शुड, ये वन जो है वो यहाँ पर Indefinite Pronoun ही है, ये यहाँ पर सब्जेक्ट बना हुआ है इस वर्ब का। ओके, अब एक सोचो, एक बात सोचो, अगर वन की जगह मैं यहाँ पर लिख देता शी, शी शुड, उसे मेहनत करनी चाहिए, she should, she should work hard to fulfil his dream ना करता तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा होता? अगर यहाँ पर शी लिखा होता तो यहाँ पर हिज ना आता तो यहाँ पर क्या आता? हर आता। अगर यहाँ पे दे होता तो यहाँ पर क्या आता? देर आता। तो समझ रहे हो, जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर चेंजेस हो रहे नहीं हो रहे। ओके, तो यहाँ पर जब वन है तो हीज क्यों लिखाया है? ये वन तो हर एक को रिप्रेजेंट कर रहा है, हर एक को रिप्रेजेंट कर रहा है, अकेला कोई हीज यानी मेल कैटेगरी को तो रिप्रेजेंट नहीं कर रहा ना, मेल फीमेल सबको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर जो है हीज गलत है, यहाँ पर क्या आएगा?
वंस आएगा। ध्यान रखना क्या आएगा, वंस आएगा। अभी आप लोगों को ये चीजें भी कराऊंगा मैं, वन, वंस, वंस और वन सेल्फ, ये सारी चीजें भी अभी आएंगी। ओके, तो इस चीज को ध्यान रखना है। अगले सेंटेंस में आते हैं। अगला सेंटेंस है one of the boy has forgotten his lunch box in the class. भाई काफी सारे लड़कों में से एक लड़का जो है वो अपना लंच बॉक्स भूल गया है क्लास क्लास के अंदर। तो वन फिर से यहाँ पे सब्जेक्ट है, ओ प्रीपोजिशन है, बॉयज इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है, और हैज हेल्पिंग वर्ब है, फॉरगॉटन मेन वर्ब है, फॉरगॉटन क्या, फॉरगॉटन क्या भूल गया, लंच बॉक्स भूल गया, तो ये ऑब्जेक्ट है, और इन प्रीपोजिशन है, क्लास जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है। अब यहाँ पर ही जो है इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। अब सोचो ये वन लिखा हुआ है, ऊपर भी वन लिखा हुआ था, तो यहाँ पर हमने काट के हीज लिखा हुआ था, हीज को काट के हमने वंस कर दिया। यहाँ पर भी वन लिखा हुआ है तो यहाँ पर हीज लिखा हुआ है, तो क्या हीज को काट के वंस कर देंगे? सोचो जरा, यहाँ पर नहीं करना है। इस वन में और इस वन में बहुत फर्क है, क्योंकि ये वन जो है वो रेफर कर रहा है लड़कों को, वन ऑफ द बॉयज, उन लड़कों में से कोई एक लड़का। यहाँ पर वन जो है वो हर एक की बात कर रहा है, तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाता है। क्वेश्चन को ध्यान से समझना है अपने को। तो वन ऑफ द बॉयज और वन शुड में बहुत फर्क है यहाँ पे। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं लड़कों की, हर इन लड़, सभी लड़कों में से कोई एक लड़का जो है अपना लंच बॉक्स भूल गया, तो ये ही जो है वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर हर मत कर देना या वंस मत कर देना, क्योंकि ये जो वन है वो रेफर बॉय को कर रहा है। ओके, क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं अपने अगला सेंटेंस है one should avail, one should avail. Avail का मतलब होता है लाभान्वित कराना, मतलब कि लाभ उठा लेना। एक्चुअल में यहाँ पर लाभ खुद के लिए उठाया जाता है। Okay, one should avail himself of all opportunities that come in his life. अब यहाँ पर ये हो जाता है, एक मिनट में इसको थोड़ा सा रफ कर देता हूँ ये वाली चीजें। अब आते हैं, शुड जो है वो हेल्पिंग वर्ब है, अवेल जो है वो मेन वर्ब है। अवेल कर लेना चाहिए भाई, अपने आप को जो है वो लाभान्वित करवा लेना चाहिए। तो यहाँ पर जो है वो अवेल का हमें ऑब्जेक्ट चाहिए, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट एक तरीके से जब भी अवेल वर्ब आती है तो उसके बाद एक रिफ्लेक्सिव Pronoun लगाया जाता है, उसके बाद एक रिफ्लेक्सिव Pronoun लगाया जाता है। तो रिफ्लेक्सिव Pronoun है ये ऑब्जेक्ट का काम करेगा। ओके, ओ प्रीपोजिशन है, अपॉर्चुनिटीज इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ऑल इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है। That comes in, that come in his life, that come in his life, काफी बढ़िया काफी बढ़िया सेंटेंस है। अब यहां पर जो दैट है ये है डेमोन्स्ट्रेटिव, ये है demonstrative adjective, demonstrative adjective. Okay, यहां पर ये कम्स क्या है, ये होगी हमारे सामने वर्ब, ये होगी हमारे सामने वर्ब। ओके, अरे यहां पर डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव नहीं है, ये एक्चुअल में रिलेटिव Pronoun है, मेरे से गलती से हो गया, ये रिलेटिव Pronoun है, ध्यान रखना इस चीज को। एक मिनट में इसको रफ कर देता हूँ, एक मिनट, ये रिलेटिव Pronoun है, ध्यान रखना, ये होता है रिलेटिव Pronoun.
ये इसको रेफर कर रहा है। अपॉर्चुनिटीज जो आती हैं लाइफ में, अपॉर्चुनिटीज जो आती हैं लाइफ में, ये वर्ब इसके अकॉर्डिंग लगी हुई है, that comes in his life. अब इन प्रीपोजिशन है और लाइफ जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है और हिज इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। बहुत बढ़िया सेंटेंस है। अब करते हैं जरा, अब बात आती है वन, फिर से ऊपर वाले कॉन्सेप्ट को याद कर लो इन दोनों को। वन की बात हो रही थी, यहाँ पर किसी बॉय को तो रेफर नहीं कर रही है, तो हर एक की बात हो रही है कि भैया हर एक को लाभ उठा लेना चाहिए जो भी अपॉर्चुनिटीज उसकी लाइफ में आती हैं। तो यहाँ पर वन शुड अवेल हिमसेल्फ नहीं, यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा वन सेल्फ, यहाँ पर आएगा वन सेल्फ। ओके, यहाँ पर वन सेल्फ आएगा। इतने में सेंटेंस खत्म नहीं हो जाता। ये दैट जो है वो इस अपॉर्चुनिटीज को रेफर कर रहा है और अपॉर्चुनिटीज क्या है, प्लूरल है, तो प्लूरल है तो वो भी प्लूरल लगाएंगे ना, तो ये एस नहीं आएगा यहाँ पर। साथ ही साथ हीज फिर से क्यों आया, हीज फिर से क्यों आया भाई, यहाँ पर, यहाँ पर आएगा हीज की जगह पे, हीज की जगह पे वंस, ये अपोस्ट्रोफी वाला वंस। ओके, अभी मैं आप लोगों को ये वंस वाला कॉन्सेप्ट भी समझा देता हूँ। ये देखिए one ones ones one self, ये जो होता है ये वाला ऊपर वाला वन, ये होता है सिंगुलर, फिर ये वंस होता है ये प्लूरल होता है, ये वंस अपोस्ट्रोफी वाला है पोसेसिव होता है, अधिकार जताने के लिए आता है, और वन सेल्फ है जो वो रिफ्लेक्सिव केस में यूज होता है, जो अभी हमने देखा है। एक एग्जाम्पल के थ्रू अगर मैं इन दोनों इन चीजों को समझाऊं तो देखो, ही डोनेटेड, ये होगी मेन वर्ब, डोनेट करने का काम किया किसने, ही ने किया, तो ये सब्जेक्ट है। ही डोनेटेड व्हाट, भैया उसने डोनेट कर दिया, तीन शर्ट थी उसके पास, एक नई थी और दो पुरानी थी, तो यहाँ पर a new one, a new one ये ऑब्जेक्ट है, एंड कंजंक्शन है, एंड टू ओल्ड वंस। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो ये वंस जो है वो एक तरीके से ये पोसेसिव वाला लगा हुआ है, यहाँ पर टू ओल्ड वन, ये शर्ट का बार बार रिपीटिशन ना हो इसलिए इस Pronoun का यूज कर लेंगे हम। प्लूरल का क्यों यूज करेंगे, क्योंकि दो शर्ट्स हैं, दो शर्ट्स हैं, तो इसलिए यहाँ पर वंस की जगह, ये अपोस्ट्रोफी वाले की जगह ये वाला वंस आएगा। अगर एक होती, उसके पास दो ही शर्ट थी, एक नई थी और एक पुरानी थी, तो ये हम कहते हैं ही donated a new one, a new shirt and a old one, and a old one. Okay, ये वंस इसलिए आया क्योंकि दो लगी हुई है। क्लियर हुआ? अब यहां पर कुछ चीजों को ध्यान रखना है, use singular verb with these pronoun, जो मैंने कहा था कि आपको चीजें लिखी लिखाई मिल जाएंगी और आपको लिखना है और आपको पीडीएफ वैसे मिल जाएगी। तो देख रहे हो आप ये everybody, everyone, everything, somebody, someone, something, no one, nobody, no one, nothing, anybody, anyone, anything. यहां पर जो ये चीजें हैं इनके बाद हमेशा वर्ब कैसी लगानी है, सिंगुलर लगानी है। और ये एवरी जो मैंने आपको बताया ना, करता सबकी बात है लेकिन एक एक करके बात करता है, इसलिए इसको सिंगुलर में कंसिडर किया जाता है। तो एग्जाम में हमें ये चीजें ध्यान रखनी है। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं इस सम की, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सम जो है वो एक तरीके का एक स्पेशल केस है। एक बार इसको ब्रेक कर लेते हैं। ये प्रीपोजिशन है, बुक जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है, इसको छोड़ते हैं, क्या आएगा अभी देखेंगे। सेंट जो है वो मेन वर्ब है, बाय जो है वो प्रीपोजिशन है, अनिल जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब सम जो है वो एक तरीके से यहाँ पे सब्जेक्ट है, सम जो है वो यहाँ पर सब्जेक्ट है। अब सम यहाँ पर हो गया हमारे सामने सब्जेक्ट, वर्ब आएगी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, लेकिन ये सम का ना बड़ा ही अजीब सा केस है यार। सम जो है वो एक ऐसा Pronoun है जिसे पता ही नहीं होता कि इसके साथ वर्ब सिंगुलर आएगी या प्लूरल आएगी। और तो ये वर्ब कैसे डिसाइड करता है? तो ये वर्ब डिसाइड करता है जिसको रेफर करता है। ये सम रेफर किसको कर रहा है भाई? इन बुक्स के according, some of the books, उन किताबों में से, उन किताबों में से, ठीक है, कुछ किताबें, कुछ किताबें इनमें से, okay, some of the books, ये बुक्स को रेफर कर रहा है ना। अगर ये बुक्स को रेफर कर रहा है तो बुक्स जो है यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर प्लूरल के तरीके से आ रही है, यहाँ पर सम ऑफ द बुक्स ये प्लूरल माना जाएगा यहाँ पर, ओके, ये प्लूरल माना जाएगा। अब प्लूरल माना जाएगा तो वर्ब वॉज नहीं वर आएगी। सेम अगले में देखो जरा, सम ऑफ ये फिर से सब्जेक्ट है, ऑफ प्रीपोजिशन है, मिल्क इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, वॉज वर को एक बार छोड़ते हैं, ये मेन वर्ब है, ये यहाँ पर एक तरीके से ये पैसिव में है, दोनों के दोनों पैसिव में है। To make, used to make, to make एक तरीके से यहाँ पर इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी है और ये एडवर्ब है। अभी मैंने आप लोगों को एडवर्ब वाला कॉन्सेप्ट कराया ना इन्फिनिटी का, ये एडवर्ब हो गया। टू मेक टी, टी जो है वो इस इन्फिनिटी का ऑब्जेक्ट है, ओके, इन जो हो गया वो इन्फिनिटी का ऑब्जेक्ट हो गया। अब बात करते हैं कि इस सम के बाद यहां पर वर्ब कौन सी आएगी। अब बात करो कि ये सम रेफर किसको कर रहा है, मिल्क को कर रहा है। तो मिल्क जो है वो, मिल्क जो है वो किस तरीके का एक मटेरियल नाउन है, एक मटेरियल नाउन है। मटेरियल नाउन होने के कारण ये सिंगुलर ही बिहेव करेगा, ये सिंगुलर ही बिहेव करेगा। प्लूरल हम इसको कर नहीं सकते, तो प्लूरल कर नहीं सकते तो वर नहीं, यहाँ पर वोज आएगा। तो सम जो है वो एक तरीके से एक ऐसा Pronoun है जिसको पता ही नहीं होता वो किस तरीके की वर्ब लेगा, यानी सिंगुलर लेगा या प्लूरल लेगा। तो ये वर्ब आती है उसके अकॉर्डिंग जिसको ये रेफर कर रहा होता है। मैं इस सारे को रफ कर रहा हूं और कुछ चीजें आपके सामने यहाँ पर आएंगी, सारे नहीं, यहाँ पर इस चीज को रफ कर देता हूँ, ओके। अब यहाँ पर तो ये चीजें आपको लिख ली, लिख लेनी है कि सम एक ऐसा Pronoun है जिसे पता ही नहीं होता कि इसके साथ वर्ब सिंगुलर आएगी या प्लूरल, तो ये वर्ब जो है वो लेता है जिसको रेफर करता है उसके अकॉर्डिंग। साथ ही साथ कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है, इस नन को भी और इस नो वन को भी। नन जो है वो पर्सन के लिए और थिंग्स के लिए लगा सकते हैं, लेकिन नो वन जो है वो सिर्फ और सिर्फ पर्सन के लिए लगता है। फिर से देख लो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, नन और नो वन, नन जो है वो पर्सन के लिए और थिंग्स के लिए लगता है, और नो वन जो है वो पर्सन के लिए लगेगा, सिर्फ और सिर्फ पर्सन के लिए। ओके, तो यहाँ पर हमारे सामने ये तीन टाइप के Pronoun जो है वो खत्म हो जाते हैं, Interrogative, Reciprocal और Indefinite. अब हम आगे क्या करते हैं, अब हम Pronoun की मिसलेनियस शुरू कर देते हैं, क्योंकि अगली वीडियोस के अंदर सिर्फ दो वीडियोस ही बननी है Pronoun की मिसलेनियस की। थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन यहाँ पर कर लेते हैं। अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें तो हम इंट्रोडक्टरी Subject की बात करेंगे। यहाँ पर इंट्रोडक्टरी Subject कौन होते हैं? सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करने वाले, जो सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करते हैं कौन कौन से होते हैं? इसमें इट और देयर आते हैं। इंट्रोडक्टरी Subject जो वो इट और देयर होते हैं। ये दो काम कर रहे होते हैं। दो काम करने के लिए क्या, कौन से दो काम? एक तो ये एम्फेसाइज करने के लिए आते हैं, ध्यान रखना ये एम्फेसाइज करने के लिए आते हैं। साथ ही साथ इनको इंट्रोडक्टरी Subject तब कहा जाएगा जब आ, इनके बाद कोई लिंकिंग वर्ब आ रही हो, जब इनके बाद कोई लिंकिंग वर्ब आ रही हो। लिंकिंग वर्ब मैंने आप लोगों को कराया था, बी की फॉर्म, बी की फॉर्म याद होगी, जिसकी आठ फॉर्म होती है पूरी English Grammar में। ये चीजें मैं आपको करवा चुका हूँ फर्स्ट वीडियो के अंदर, जब मैंने आपको English Grammar करानी स्टार्ट ही करवाई थी तब ये चीजें करवाई थी। अब यहाँ देखो, once there was a king, once there was a king, ये इंट्रोडक्टरी Subject है। इंट्रोडक्टरी Subject का मतलब क्या है? ये सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए आते हैं, ये मतलब है। अब इन दोनों सेंटेंस को देखोगे तो समझ जाओगे। Once there was a king, ये once there was a king, यहां पर अगर मैं बात करूं, ये वंस जो है ये हो गया एडजेक्टिव, ये देयर जो है वो ये है इंट्रोडक्टरी Subject। रियल सब्जेक्ट नहीं है। रियल सब्जेक्ट क्या है? ये किंग है, ये रियल सब्जेक्ट है, और जो वर्ब है वो अपने रियल सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, इसलिए वॉज लगा हुआ है, इसलिए वॉज लगा हुआ है इस रियल सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ये मेन वर्ब होगी। ओके, लेकिन अगले में देखो ये एडजेक्टिव है, ये वही है इंट्रोडक्टरी Subject. ओके, ये किंग जो है वो रियल सब्जेक्ट है, तो किंग अकेला है तो यहां पर वर नहीं वॉज आएगा। इसके अकॉर्डिंग वर्ब आती है, रियल सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब आती है। यहाँ पर ये जो सिर्फ और सिर्फ इंट्रोड्यूस करने के लिए आते हैं। सर ये क्यों करते हैं? यहाँ लिखा हुआ ना एम्फेसाइज डालने के लिए, एम्फेसाइज डालने के लिए यानी जोर देने के लिए, स्पेशल करने के लिए, ऐसे समझो इसको। ओके, कुछ एक एग्जांपल से समझते हैं इन चीजों को। इट को, it was me who sent all those romantic letters, romantic letters आना था, those all those romantic letters आना था, मेरे से मिस्टेक होगी राइटिंग में, टेंशन ना लेना, इसको ठीक कर लेना। ओके, अब बात करें इट, इट जो है वो यहां पर जो है वो इंट्रोडक्टरी Subject है, इंट्रोडक्टरी Subject है। वो जो है वो मेन वर्ब है, रियल सब्जेक्ट आना था यहाँ पर, अभी एक बार छोड़ते हैं। हु जो है वो रिलेटिव Pronoun है, सेंट, ये हु जो है वो इस मी को रेफर कर रहा है, और ये वर्ब जो है वो इस हु के लिए आई हुई है, तो ये होगी verb. Who sent, sent what, letters, letter send किए थे, तो ये ऑब्जेक्ट हो गया। टू प्रीपोजिशन है, यू जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ये रोमांटिक जो है इस लेटर को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, ऑल जो है वो इस लेटर को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, ऑल जो है वो इस लेटर को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है। ये तीनों एडजेक्टिव है। ओके, अब बात करते हैं ये सब्जेक्ट कहाँ पर है। सब्जेक्ट तो यहाँ पर तो आया नहीं, ये तो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है। मी जो है वो रियल सब्जेक्ट है, यहाँ पर रियल सब्जेक्ट है, और ये मी जो है एक तरीके से ये तो ऑब्जेक्टिव केस है, तो ऑब्जेक्टिव केस है तो ऑब्जेक्टिव केस तो आएगा नहीं ना सब्जेक्ट बनने के लिए। तो यहाँ पर क्या आना था, इट वॉज आई, ये आई आना था यहाँ पे। ये एक्चुअल में सेंटेंस गलत है, आना यहाँ पर आई था तभी सेंटेंस सही हो जाएगा। ये कहे कहा कब जाता है, होता है ना कि काफी टाइम हो गया, कोई पूछ रहा है किसने भेजे, किसने भेजे रोमांटिक लेटर, फिर बाहर निकल के आते हो तुम, अरे ये मैं था, it was me, it was me, ये मैं था, एम्फोसाइज कर रहे हो अपने आप के ऊपर। फिर बात की बात अलग है, वो रोमांटिक लेटर वाले क्या करेंगे तुम्हारे साथ। Okay, it was, next sentence आते हैं, it was him who stole those important, who stole those important papers. अब उम्मीद करता हूं कि यहां पर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। ये वो था जिसने चुराए थे वो सारे इंपॉर्टेंट कागजात। इट फिर से इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, वॉज मेन वर्ब है, हु हिम जो एक बार छोड़ देते हैं, हु जो वो रिलेटिव Pronoun है, रिलेटिव Pronoun है, स्टोल मेन वर्ब है इसके लिए, स्टोल व्हाट पेपर्स, पेपर्स यहाँ पर होगी हमारे सामने ऑब्जेक्ट हो गया, इंपॉर्टेंट इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया, दोज इसको क्वालिफाई करने वाला ये भी एडजेक्टिव हो गया। इट वॉज हिम, भाई यहाँ पे तो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट आया, रियल सब्जेक्ट तो आया नहीं, तो हिम जो है वो यहाँ पर रियल सब्जेक्ट बनेगा, लेकिन हिम तो ऑब्जेक्टिव केस में लिखा हुआ है, इसलिए हम इसको ऑब्जेक्ट बना, इसको सब्जेक्ट बना नहीं सकते, इसलिए यहाँ पर ही करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ आएगा इट वॉज ही, ये वो था, इट वॉज ही, ये वो था जिसने चुराए थे सारे इंपॉर्टेंट पेपर। क्लियर हुआ, ये दो सेंटेंस हो गए। नेक्स्ट सेंटेंस पे आते हैं, there has been many ruler in the kingdom, in this kingdom. तो देयर हैज बीन ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है, ओके ये मेन वर्ब है, ये बीन जो है वो बीन जो है ध्यान रखना ये बी की फॉर्म है, मैं यहाँ पे फिर से लिख देता हूँ। बी की फॉर्म कौन कौन सी थी, इज, एम, आर और खुद भी बी भी तो थी। फर्स्ट फॉर्म तो ये थी, सेकंड फॉर्म में ये था वॉज, वर, इसकी थर्ड फॉर्म क्या थी, बीन थी, और यहाँ पर बीइंग आना था, ठीक है, ये बीन है। अब यहाँ देखो ये बीन लगा हुआ है, ये बीन लिखा हुआ है, तो ये बी की तो फॉर्म है, बी की तो फॉर्म है, ओके ये बी की फॉर्म है। अब यहाँ पर आते हैं, ये बीन लिखा हुआ है, इसका मतलब ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट हो गया, ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट हो गया। अब रियल सब्जेक्ट क्या है, रूलर्स, ये रियल सब्जेक्ट है, मैंने इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, रूलर्स रियल सब्जेक्ट है, और यहाँ पर ओ प्रीपोजिशन है, किंगडम जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, दिस डेमोन्स्ट्रेट करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है।
डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। अब यहाँ पर वर्ब किसके अकॉर्डिंग आती है? रियल सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। रियल सब्जेक्ट क्या लिखा हुआ है, सिंगुलर या प्लूरल? प्लूरल, क्योंकि रूलर्स लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हैज नहीं हैव आएगा, हैज नहीं हैव आएगा। ये होते हैं इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट, ध्यान रखना। अब यहाँ एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वो बात है और आप लोगों को वो ध्यान से सुननी है, इवन सुननी नहीं है वो लिखनी है। जैसे कि मैं इसको रफ कर देता हूँ, ये सारा रफ कर देते हैं, यहाँ पर लिखेंगे हम। ओके, देखिए ये जो मैंने बताया ना इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट, इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट, ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट में कौन कौन से होते हैं? जैसे कि एक तो देयर है और एक यहाँ पर क्या है, इट है, ये दो हैं। यहाँ पर जो है इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट जो होते हैं ना, ये तो सब्जेक्ट हो गए हमारे सामने, ओके, ये जो हो गए ये तो सब्जेक्ट हो गए। अब इनके बाद जो वर्ब आती है, जो वर्ब आती है वो कैसी आती है, देयर के लिए अलग होती है और इट के लिए अलग होती है। एक्चुअल में इट के लिए जो है हमेशा वर्ब जो है वो एक तरीके से कौन सी रहेगी, सिंगुलर ही रहेगी। और यहाँ पर देर के लिए जो है सब <clears throat> सॉरी, देर के लिए जो वर्ब है वो वर्ब आएगी according to, according to, according to जिसको ये रेफर कर रही होती है, जो अकॉर्डिंग जो रियल सब्जेक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग। ओके, चीजें ध्यान रखनी है। ये देर के देर क्यों अपने साथ सिंगुलर वर्ब नहीं ले सकता? क्योंकि देर जो है वो एक्चुअल में एडवर्ब है, एडवर्ब है। तो भाई एडवर्ब के अकॉर्डिंग कभी वर्ब थोड़ा ही है, एडवर्ब है। तो इट नहीं है क्या एडवर्ब? अरे नहीं, ध्यान करो कि मैंने आपको जब Pronoun का फर्स्ट चैप्टर कराया था तो वहां पर आपको इट भी करवाया था। इट एक Pronoun भी है, Pronoun होने के नाते ये अपने साथ ये सिंगुलर होके चलता है तो अपने साथ सिंगुलर वर्ब भी लगाएगा, ये सिंगुलर वर्ब लगाएगा। ओके, ये चीजें क्यों बताई? क्योंकि ये इसमें काम आने वाली थी। अब यहां देखो, there were no difficulty in solving those question. Were जो है वो हेल्पिंग वर्ब है, वो मेन वर्ब है। नो यहां पर एडजेक्टिव है, डिफिकल्टी ये रियल सब्जेक्ट है, ये इसको क्वालिफाई कर रहा है, ये रियल सब्जेक्ट है, इन प्रीपोजिशन है, और सॉल्विंग जो है वो जीरंड है, जीरंड है, इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, ध्यान रखना। Solving what? Solving questions, question जो है वो ऑब्जेक्ट है इस जीरंड का। आपको पता है ना अर्ध वर्ब होती है, आदि वर्ब होने के कारण अपने साथ अपना ऑब्जेक्ट रख सकती हैं। दोज जो है वो इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो गया। अब ये जो है रियल सब्जेक्ट है, ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है। अब वर्ब आनी थी अपने रियल सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, तो डिफिकल्टी ये तो सिंगुलर है तो यहां पर वर नहीं वो आएगी।
फिर से समझो, देयर जो है ये एक एडवर्ब होती है, तो अपने बाद जो वर्ब है वो अकॉर्डिंग टू रियल सब्जेक्ट आती है, ना कि देयर के। लेकिन इट में जो है वो हमेशा सिंगुलर रहेगी, क्योंकि इट एक Pronoun है, भले ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है लेकिन Pronoun है, ये अपना ये गुण भूलेगा नहीं और इसलिए अपने साथ वर्ब सिंगुलर लेके रहेगा। इस सेंटेंस में समझोगे, it were they who took you to hospital yesterday, ये वो थे जो तुम्हें लेकर गए थे कल हॉस्पिटल में। वर जो है वो यहाँ पर मेन वर्ब है, इट जो है वो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, दे रियल सब्जेक्ट है, हु जो इसको रेफर करने वाला रिलेटिव Pronoun है, सब्जेक्ट बना हुआ है, ये सब्जेक्ट वन हो गया, ये सब्जेक्ट टू हो गया। टुक जो है वो मेन वर्ब है, टुक यू तुम्हें लेके गए थे, ये ऑब्जेक्ट हो गया, टू प्रीपोजिशन है, ये हॉस्पिटल इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, और यस्टरडे जो है वो एडवर्ब है, यस्टरडे जो है वो एडवर्ब है। अब बात करें ये वर जो है वो यहां पर गलत है, यहां पर आएगा वो इट वॉज दे आना है यहाँ पर। ओके, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, आपको ये चीजें कर लेनी है। उम्मीद करता हूं कि आज का लेक्चर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट क्या है, Reciprocal, Interrogative, Indefinite, ये Pronoun के बारे में आप लोगों को पता चल गया होगा। फिर से बता देता हूँ कि पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिला है, तो वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आई है तो बेशक मुझे मोटिवेशन मिलेगा अगर आप कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और इवन, इवन शेयर करते हैं चैनल को भी एज वेल एज वीडियो को भी। ओके, तो ये कर देना। बहुत जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.